प्रचार मंत्री हमारे जो हैं, जो प्रधानमंत्री हैं, माननीय नरेंद्र मोदी, वो अपना, अपनी विश्वसनीयता खो चुके हैं। अब उनकी क्रेडिबिलिटी जा चुकी है। वो आजकल बहुत बौखलाए हुए हैं, फ्रस्ट्रेशन में घबराए हुए हैं, तरह तरह की बातें कर रहे हैं।
मोदी जी अभी जहाँ भी प्रचार में जा रहे हैं, अब बंगाल के लेकर भविष्यवाणी भी कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि तृणमूल कांग्रेस पंद्रह में सीमित हो जाएगी और कांग्रेस पचास मैंने हाफ सेंचुरी में रह जाएगी और लाल झंडा पूरा साफ हो जाएगा। और जहाँ पे हम लोग पूरे अभी चार सौ का उनका जो नारा है उस पर चर्चा हो रहा है, उस बीच इस तरह का क्या कहेंगे?
देखिए, पहली बात तो प्रचार मंत्री हमारे जो हैं, जो प्रधानमंत्री हैं, माननीय नरेंद्र मोदी, वो अपना, अपनी विश्वसनीयता खो चुके हैं। अब उनकी क्रेडिबिलिटी जा चुकी है। वो आजकल बहुत बौखलाए हुए हैं, फ्रस्ट्रेशन में घबराए हुए हैं, तरह तरह की बातें कर रहे हैं। आपको याद होगा पिछली बार भी उन्होंने कहा, कितनी बातें की थी। उन्होंने कहा था अब की बार दो सौ पार, बंगाल में कहा था पचहत्तर छिहत्तर में लुढ़क गए, दो सौ पार हो गई दीदी। उसी तरह कर्नाटका में कहा था इस बार हम लोग दो सौ से ज़्यादा सीटें लेके आएंगे, छियासठ सीटों पे आ गए। उसके पहले दिल्ली में कहा था दो तिहाई मेजॉरिटी से हम जीतेंगे, दो तिहाई तो नहीं जीत सके, लेकिन हाँ दो तीन सीटें आ गई थी इनको और केजरीवाल ने सुपड़ा साफ कर दिया था। अब इस बार कह रहे हैं घबराहट है सबसे ज़्यादा दीदी से, ममता जी से, क्योंकि ममता जी आज देश की सबसे इम्पोर्टेंट, प्रोमिनेंट, पावरफुल और पॉपुलर लीडर हैं, आयरन लेडी हैं, लेकिन ममता मई ममता जी हैं। और आज इनके खिलाफ उनको घबराहट है, इसलिए तरह तरह की बातें कर रहे हैं, कह रहे हैं कितनी सीटें हैं। मैं आप कह सकता हूँ, अगर लोगों को मेरी बातों पे विश्वास है, मैं जो कहता हूँ वो करता हूँ, जो करता हूँ वही कहता हूँ। मान के चलिए मोदी जी की सारी गारंटी फेल हो चुकी हैं, सारी भविष्यवाणी ध्वस्त हो चुकी हैं। मोदी जी की अब इन बातों में कोई दम नहीं। प्रधानमंत्री बनाम प्रचार मंत्री सिर्फ बोले जा रहे हैं, बोलने का क्या, और बोल के शूट एंड स्कूट यहाँ बोल के वहाँ चले जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते हैं। दस सालों में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि मोदी जी जो इस बार जो कह रहे हैं ममता जी के बारे में, उसके विपरीत होगा। ममता जी इस बार बंगाल के इलेक्शन में स्वीप करेंगी और स्वीप करेंगी और ऐसा अप्रत्याशित रिजल्ट होगा प्रचार मंत्री बनाम प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी के लिए कि देखते ही रह जाएंगे वो, और उनको पता चलेगा कि अब उनकी विश्वसनीयता, उनकी क्रेडिबिलिटी, उनकी इंटीग्रिटी, लोग उसमें लोगों को यकीन नहीं है और कुछ बातें वो सिर्फ कहने को कह जाते हैं अपना दमखम दिखाने के लिए, लेकिन सब खोखलेबाजी हैं। इनकी सारी बातें हवा हवाई हैं और हवा हवाई ही होंगी। बहुत जल्द फैसला हो जाएगा। पहली बात तो प्रचार मंत्री हमारे जो हैं, जो प्रधानमंत्री हैं माननीय नरेंद्र मोदी, वो अपना, अपनी विश्वसनीयता खो चुके हैं, अब उनकी क्रेडिबिलिटी जा चुकी है। वो आजकल बहुत बौखलाए हुए हैं, फ्रस्ट्रेशन में घबराए हुए हैं, तरह तरह की बातें कर रहे हैं। आपको याद होगा पिछली बार भी उन्होंने कहा, कितनी बातें की थी, उन्होंने कहा था अब की बार दो सौ पार, बंगाल में कहा था पचहत्तर छिहत्तर में लुढ़क गए, दो सौ पार हो गई दीदी। उसी तरह कर्नाटका में कहा था इस बार हम लोग दो सौ से ज़्यादा सीटें लेके आएंगे, छियासठ सीटों पे आ गए। उसके पहले दिल्ली में कहा था दो तिहाई मेजॉरिटी से हम जीतेंगे, दो तिहाई तो नहीं जीत सके, लेकिन हाँ दो तीन सीटें आ गई थी इनको और केजरीवाल ने सुपड़ा साफ कर दिया था। अब इस बार कह रहे हैं घबराहट है सबसे ज़्यादा दीदी से, ममता जी से, क्योंकि ममता जी आज देश की सबसे इम्पोर्टेंट, प्रोमिनेंट, पावरफुल और पॉपुलर लीडर हैं, आयरन लेडी हैं, लेकिन ममता मई ममता जी हैं। और आज इनके खिलाफ उनको घबराहट है, इसलिए तरह तरह की बातें कर रहे हैं, कह रहे हैं कितनी सीटें हैं। मैं आप कह सकता हूँ, अगर लोगों को मेरी बातों पे विश्वास है, मैं जो कहता हूँ वो करता हूँ, जो करता हूँ वही कहता हूँ। मान के चलिए मोदी जी की सारी गारंटी फेल हो चुकी हैं, सारी भविष्यवाणी ध्वस्त हो चुकी हैं। मोदी जी की अब इन बातों में कोई दम नहीं। प्रधानमंत्री बनाम प्रचार मंत्री सिर्फ बोले जा रहे हैं, बोलने का क्या, और बोल के शूट एंड स्कूट यहाँ बोल के वहाँ चले जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते हैं। दस सालों में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि मोदी जी जो इस बार जो कह रहे हैं ममता जी के बारे में, उसके विपरीत होगा। ममता जी इस बार बंगाल के इलेक्शन में स्वीप करेंगी और स्वीप करेंगी और ऐसा अप्रत्याशित रिजल्ट होगा प्रचार मंत्री बनाम प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी के लिए कि देखते ही रह जाएंगे वो, और उनको पता चलेगा कि अब उनकी विश्वसनीयता, उनकी क्रेडिबिलिटी, उनकी इंटीग्रिटी, लोग उसमें लोगों को यकीन नहीं है और कुछ बातें वो सिर्फ कहने को कह जाते हैं अपना दमखम दिखाने के लिए, लेकिन सब खोखलेबाजी हैं। इनकी सारी बातें हवा हवाई हैं और हवा हवाई ही होंगी, बहुत जल्द फैसला हो जाएगा। पहली बात तो प्रचार मंत्री हमारे जो हैं, जो प्रधानमंत्री हैं माननीय नरेंद्र मोदी, वो अपना, अपनी विश्वसनीयता खो चुके हैं, अब उनकी क्रेडिबिलिटी जा चुकी है। वो आजकल बहुत बौखलाए हुए हैं, फ्रस्ट्रेशन में घबराए हुए हैं, तरह तरह की बातें कर रहे हैं। आपको याद होगा पिछली बार भी उन्होंने कहा, कितनी बातें की थी, उन्होंने कहा था अब की बार दो सौ पार, बंगाल में कहा था पचहत्तर छिहत्तर में लुढ़क गए, दो सौ पार हो गई दीदी। उसी तरह कर्नाटका में कहा था इस बार हम लोग दो सौ से ज़्यादा सीटें लेके आएंगे, छियासठ सीटों पे आ गए। उसके पहले दिल्ली में कहा था, दो तिहाई मेजोरिटी से हम जीतेंगे। दो तिहाई तो नहीं जीत सके, लेकिन हाँ दो तीन सीटें आ गई थी इनको और केजरीवाल ने सुपड़ा साफ कर दिया था। अब इस बार कह रहे हैं, घबराहट है सबसे ज़्यादा दीदी से, ममता जी से, कोई ममता जी आज देश की सबसे इम्पोर्टेंट, प्रोमिनेंट, पावरफुल और पॉपुलर लीडर हैं, आयरन लेडी हैं, लेकिन ममता मई ममता जी हैं। और आज इनके खिलाफ उनको घबराहट है, इसलिए तरह तरह की बातें कर रहे हैं, कह रहे हैं कितनी सीटें हैं। मैं आप कह सकता हूँ, अगर लोगों को मेरी बातों पे विश्वास है, मैं जो कहता हूँ वो करता हूँ, जो करता हूँ वही कहता हूँ। मान के चलिए मोदी जी की सारी गारंटी फेल हो चुकी हैं, सारी भविष्यवाणी ध्वस्त हो चुकी हैं। मोदी जी की अब इन बातों में कोई दम नहीं। प्रधानमंत्री बनाम प्रचार मंत्री सिर्फ बोले जा रहे हैं, बोलने का क्या, और बोल के शूट एंड स्कूट यहाँ बोल के वहाँ चले जाते हैं। पहली बात तो प्रचार मंत्री हमारे जो हैं, जो प्रधानमंत्री हैं माननीय हैं नरेंद्र मोदी, वो अपना अपनी विश्वसनीयता खो चुके हैं। अब उनकी क्रेडिबिलिटी जा चुकी है। वो आजकल बहुत बौखलाए हुए हैं, फ्रस्ट्रेशन में घबराए हुए हैं, तरह तरह की बातें कर रहे हैं। आपको याद होगा पिछली बार भी उन्होंने कहा, कितनी बातें की थी। उन्होंने कहा था अब की बार दो सौ पार, बंगाल में कहा था पचहत्तर छिहत्तर में लुढ़क गए, दो सौ पार हो गई दीदी। उसी तरह कर्नाटका में कहा था इस बार हम लोग दो सौ से ज़्यादा सीटें लेके आएंगे, छियासठ सीटों पे आ गए। उसके पहले दिल्ली में कहा था दो तिहाई मेजोरिटी से हम जीतेंगे, दो तिहाई तो नहीं जीत सके, लेकिन हाँ दो तीन सीटें आ गई थी इनको और केजरीवाल ने सुपड़ा साफ कर दिया था। अब इस बार कह रहे हैं, घबराहट है सबसे ज़्यादा दीदी से, ममता जी से, कोई ममता जी आज देश की सबसे इम्पोर्टेंट, प्रोमिनेंट।